Everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि हम सभी जानते हैं, देखिए काफी सारी वैकेंसीज आती है जिसमें कि Pharmacy के कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं और वो सारी वैकेंसी फार्मासिस्ट के नाम से नहीं आती। यानी कि कहने का मतलब यह है कि ज्यादातर आपने देखा होगा कि जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी आती है उन्हीं में Pharmacy के कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं, बट इसके अलावा भी काफी सारी गवर्नमेंट की वैकेंसीज आती है जिसमें कि फार्मासिस्ट के नाम से तो नहीं आती, बट Pharmacy के कैंडिडेट वहां पे एलिजिबल होते हैं। कुछ इस प्रकार की ही आज की वैकेंसी के बारे में हम बात करेंगे। क्या कुछ नोटिफिकेशन IIT यानी कि Indian Institute of Technology से आ रहा है जिसमें कि Pharmacy के कैंडिडेट एलिजिबल है, कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। और लास्ट नोटिफिकेशन में बात करेंगे, जी हाँ, एम्स ऋषिकेश की लास्ट डेट जाने वाली है 3/10/2023 को, इसको भी इसी वीडियो लेक्चर में इंक्लूड करने वाला हूं, तो कंप्लीट वीडियो को सुनिएगा, सब कुछ समझ में आएगा। IIT की IIT इंस्टीट्यूट जो है अपना, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं धनबाद में, यहाँ पे जैसे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में आप जाइएगा, रिक्वायरमेंट सेक्शन में जाना है और हम सभी जानते हैं फार्मासिस्ट की पोजीशन है या फिर फार्मा रिगार्डिंग स्टूडेंट के लिए पोजीशन है, तो नॉन फैकल्टी पोजीशन होगी, यहाँ पे क्लिक करिएगा। नेक्स्ट नोटिफिकेशन जो है आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसमें आपको नंबर 3 पे आप देख पा रहे हैं non faculty advertisement for junior assistant, junior technician, junior technician civil, junior technician medical. यहाँ पे जैसे आप डाउनलोड क्लिक करेंगे तो ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपके सामने खुला हुआ नजर आ रहा है। जी हाँ, आठ सितंबर का, 8 सितंबर का ये नोटिफिकेशन है जिसमें कि आप देख पा रहे हैं, देखिए IIT, Indian Institute of Technology Dhanbad में है ये जो, यहाँ पे इसके बारे में कुछ लिखा हुआ है कि भाई ये इंस्टीट्यूट ऐसा है, बहुत अच्छा है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the institute invite the application from the Indian national appointment, मतलब कि भारतीय नागरिक के लिए, on the direct requirement basis to the following non teaching post, है ना, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट बेसिस पे है to the following non teaching post, जिसमें कि junior assistant, junior technician, junior technician medical की पोस्ट है, जिसमें कि आप देख पा रहे हैं ये वाली लोकेशन जो यहाँ रहने वाली है ना, क्योंकि है टोटल जो है टू, टू प्लस वन यानी कि टोटल 3 वैकेंसी आपकी रहने वाली है। अब बात आती है जूनियर टेक्नीशियन मेडिकल, तो जी हाँ, यहाँ पे Pharmacy के कैंडिडेट एलिजिबल है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, कई बार ऐसी वैकेंसी आती है जिसमें फार्मासिस्ट लिखा हुआ नहीं होता, बट फिर भी वहां पे फार्मा कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं। ये इस इस प्रकार की वैकेंसी आती है, कब आती है कब चली जाती है पता ही नहीं चलता। इसलिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो जरूर सारी सब कुछ अपडेट जो है आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए, तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो जी हाँ, देखिए जूनियर टेक्नीशियन मेडिकल की पोस्ट है, 30 साल एज लिमिट है, 3 वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं D pharma, diploma in pharmacy, pharmacy, nursing, physiotherapy तीनों ही एलिजिबल है।
और करके लिखा है ten plus two with two year diploma, है ना, two year diploma in pharmacy यानी कि डी फार्मा कैंडिडेट जो है वो यहाँ पे एलिजिबल है। पचपन परसेंटेज मिनिमम आपके होने अनिवार्य है, चाहे वो फार्मेसी से हो, नर्सिंग से हो या फिर फिजियोथेरेपी से हो। तो यूजुअली यहाँ पे देखिए डिप्लोमा इन फार्मेसी वाले कैंडिडेट जो है यहाँ पे बिल्कुल प्योरली एलिजिबल है। डिजायरेबल में क्या है तो देखिए एक्सपीरियंस इन हॉस्पिटल में अगर आपको एक्सपीरियंस है, रेपुटेड हॉस्पिटल है, इंस्टीट्यूट में, गवर्नमेंट के कोई आ, मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आप लगे हुए हैं, तो उन सभी को डिजायरेबल कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि फ्रेशर भी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डिजायरेबल में आपका एक्सपीरियंस के बारे में लिखा हुआ है, मतलब दो कैंडिडेट है, एक डिजायरेबल एक्सपीरियंस और एक एसेंशियल वाला, तो डिजायरेबल को प्रेफरेंस मिलेगी, नो डाउट, हम सभी जानते हैं। चलिए अब क्या कुछ नोटिफिकेशन कैसे रहने वाला है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए आठ अक्टूबर जो है इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, ध्यान रखिएगा इस चीज का, ठीक है जी। अब कैसे कुछ अप्लाई करना रहेगा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सामने ही नोटिफिकेशन के अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली ऑनलाइन फॉर्म खुल जाएगा, जिसमें कि सारे स्टेप बाय स्टेप आपको नाम, पता, एड्रेस, जो भी आपको फोटोग्राफ वगैरह सब कुछ यहाँ पे लगेगा। सर इसकी एप्लीकेशन कोई फीस रहेगी क्या, तो जी हाँ फीस है इसकी, फाइव हंड्रेड रुपीज जो है वो फीस भी रहने वाली है और फीस जो है नॉन रिफंडेबल है, ठीक है भाई। और नेक्स्ट यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज लिखी हुई है कि जितने भी ex serviceman, S T, S C, P W, यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट जो है वो पेमेंट, मतलब उनके लिए पेमेंट नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज का, उनके लिए पेमेंट नहीं है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, ठीक है। वो आप जैसे ही सेलेक्ट करेंगे ऑटोमेटिकली पेमेंट वाला ऑप्शन हट जाएगा। बाकी जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है जनरल इंस्ट्रक्शन पढ़े, D pharma diploma in student pharmacy के लिए IIT जैसे इंस्टीट्यूट में वर्क करने का as a junior technician medical का बहुत ही अच्छा अवसर है। आप लोग अगर इंटरेस्टेड है तो जरूर इसको अप्लाई करें। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, जैसा कि आप सभी जानते हैं यहाँ पे आ, काफी सारे स्टूडेंट को पता होगा ईएसआईसी में आपके फार्मासिस्ट की बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। लगभग लगभग 140, आ, 145 पोस्ट पे फार्मासिस्ट एलोपैथी की वैकेंसी आ चुकी है और इस वैकेंसी को लेकर आज शाम को 9 बजे हम लाइव जुड़ने वाले हैं। तो आप लोग अगर इंटरेस्टेड है, आपके कोई भी डाउट है इस वैकेंसी को रिगार्डिंग कि सर पिछले साल कैसे कट ऑफ रहा था, अदर स्टेट वाले एलिजिबल है तो किस हिसाब से पैटर्न रहेगा, तो आज शाम को 9 बजे आप जो है वो जुड़ सकते हैं संडे को। चलिए नेक्स्ट लास्ट बात करते हैं। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि एम्स ऋषिकेश की डेट जाने वाली है, यानी कि 3 अक्टूबर लास्ट डेट है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए एम्स ऋषिकेश में हम सभी जानते हैं कि फार्मासिस्ट का एग्जाम होना अभी बाकी है। तो यहाँ पे ऐसा प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि अभी डिस्पेंसिंग अटेंडेंट और फार्मा केमिस्ट की वैकेंसी इन्होंने वापस से रीओपन की है, जिसकी लास्ट डेट जो है आप देख पा रहे हैं 3 अक्टूबर रहने वाली है, कि भाई 3 अक्टूबर रहने वाली है। तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है वो भर सकते हैं फॉर्म, बट यहाँ पे एक बार पहले आप लोग कंफर्म कर लेना कि भैया यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म भरने से पहले कि भाई फार्मासिस्ट और डिस्पेंसिंग अटेंडेंट वापस से साथ साथ नहीं हो, क्योंकि रायपुर में भी ऐसा हुआ था। इसलिए जो भी नए स्टूडेंट है वो तो इजीली भर सकते हैं। फॉर्म रीओपन है, 3 अक्टूबर जो है इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 3/10/2023 जो है इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, जिसमें कि टोटल 5 वैकेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट की, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल है।
यहाँ पे इस वीडियो के एंड में इधर की तरफ आपको एक वीडियो मिलेगा इस वैकेंसी के रिगार्डिंग, इसको आप जरूर चेक करें। चलिए जी, तो कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.